तो भाइयों हम लोग पढ़ रहे हैं business Terminologies। बहुत सारी ऐसी टर्म्स हैं जो तुम्हें पता होना चाहिए while having a conversation with someone else, specially somebody who is from the business background, तभी जाकर तुम अपने सीएस के टैग को जस्टिफाई कर पाओगे। तो चलो शुरू करते हैं। तो सबसे पहली टर्म है एक्सेप्टेंस। देखो बहुत आसान है यार, लेंडर ने रिसीवर को पैसे दिए, यार ये राम है, राम ने गुड्स बेचे शाम को, राम ने बोला पैसे दे, चल पूरे पैसे निकाल। श्याम ने बोला अभी पैसे नहीं है, पैसे दूंगा छह महीने बाद। राम ने बोला मुझे तुझ पर भरोसा नहीं है, एक काम कर, तू एक डॉक्यूमेंट ले, उस पर साइन कर, उस डॉक्यूमेंट पे लिखा हुआ है कि मैं श्याम राम को छह महीने बाद एक लाख रुपए देने का प्रॉमिस करता हूं, तो उस डॉक्यूमेंट पे आज साइन करके चले जा, तभी जाकर मैं उसे क्रेडिट दूंगा, अदरवाइज मैं उसे क्रेडिट नहीं दूंगा। तो जब श्याम ऐसे पीस ऑफ पेपर पे साइन कर देता है तो उसे कहा जाता है एक्सेप्टेंस, यानी श्याम ने अपनी लायबिलिटी को एक्सेप्ट कर लिया है और जो डॉक्यूमेंट है वो कहलाता है बिल्स ऑफ एक्सचेंज। तो पहली टर्म खत्म हो गई एक्सेप्टेंस। दूसरी टर्म आती है एडजर्नमेंट। एडजर्नमेंट का सिंपल सा मतलब होता है पोस्टपोनमेंट। कोर्ट में केस हुआ, तुम गए पेशी पर, कोर्ट ने बोला कि अभी एविडेंस के लिए और टाइम देना चाहिए, केस is postponed यानी एडजर्न्ड। तो एडजर्न का सिंपल सा मतलब होता है कोर्ट की तारीख आगे बढ़ना, तारीख पे तारीख, तारीख पे तारीख। तुम लोगों ने मूवीज में देखा होगा कोर्ट रूम में हमेशा भगवत गीता के ऊपर हाथ रख के कसम खिलाई जाती है, लेकिन अगर कोई हिंदू रिलीजन का है ही नहीं तो उसके लिए भगवत गीता की क्या वैल्यू। तो उस केस में वो रिलीजियस रीजन के कारण भगवत गीता पे हाथ रखने से मना कर सकता है। तो कोर्ट उसे बोलती है कि अफर्मेशन दो कि अगर तुम झूठ बोलोगे तो कोर्ट को ये राइट है कि तुम पर पेनाल्टी लगेगी और तुम्हें झूठी गवाही देने के आरोप में जेल भी भेजा जा सकेगा। तो दिस इज कॉल्ड अफर्मेशन। तो अगर तुम भगवत गीता पर हाथ नहीं रखते लेकिन ये डिक्लेयर करते हो कि मैं जो भी कहूंगा सच कहूंगा, अगर झूठ कहा, परजूरी करी, परजूरी करे मतलब रॉन्ग स्टेटमेंट्स दिए in the court, तो in that case मैं जेल जाने के लिए लायबल हूं या पेनाल्टी पे करने के लिए रेडी हूं। So this is called affirmation. Next आता है अमेरिकन डिपॉजिटरी रिसिप्ट। देखो इसको ऐसे समझो, मैं हूं इंडिया की कंपनी, भारत की कंपनी इंफोसिस, मुझे यूएस के शेयर होल्डर्स को आकर्षित करना है कि वो मेरी कंपनी में इन्वेस्ट करें, पैसा तो लेकर आना है। मैंने बोला मैं मेरे शेयर यूएस में इशू करना चाहता हूँ। तो जैसे इंडिया में एक स्टॉक मार्केट है, वैसे यूएस में भी एक स्टॉक मार्केट होगा। अब उसके स्टॉक मार्केट में रजिस्टर होने के लिए इंफोसिस को बैलेंस शीट बनानी पड़ेगी, पीएनएल बनाना पड़ेगा और भी डॉक्यूमेंट्स देने होंगे, क्योंकि उनकी रूल्स एंड रेगुलेशंस लॉज बहुत अलग है। तो बहुत टाइम लगेगा इंफोसिस को वहां के स्टॉक एक्सचेंज पर रजिस्टर्ड होने का।
तो एक इजी तरीका निकाला। इन्फोसिस ने बोला मुझे स्टॉक एक्सचेंज में रजिस्टर नहीं होना है, तुमको यही लग रहा है ना कि मैं कंपनी भाग तो नहीं जाऊंगी, तो मैं एक काम करती हूँ, अपने शेयर्स डिपॉजिट कर देती हूँ in the American bank. फिर से रिपीट कर रहा हूँ, भारत की कंपनी ने अपने शेयर्स उठाकर डिपॉजिट कर दिए in the American bank, और उस अमेरिकन बैंक ने ये शेयर्स के बदले में इश्यू कर दी American depository receipts in the stock market. यानी बैंक ने बोला कि भैया इन्फोसिस भारत की कंपनी मेरे पास शेयर रखी गई है, ये जो शेयर है मैंने उसको पेपर में कन्वर्ट कर दिया and I have called it ADR, American depository receipt. तो अगर कोई भी इन्फोसिस का शेयर खरीदना चाहता है तो वो इन्फोसिस के एडीआर खरीद ले, उसको शेयर मैं यानी कि बैंक दूंगी। This is called American depository receipt. अगर यही प्रोसेस अमेरिका में ना होके दुनिया के किसी भी कंट्री में होती तो इसे जीडीआर बोला जाता। यानी भारत की एक कंपनी फॉरेन के बैंक के साथ अपने शेयर डिपॉजिट कर रही है और फॉरेन का बैंक उस देश के शेयर होल्डर्स को रिसिप्ट्स इशू कर रहा है, जो कि या तो एडीआर, अमेरिका है तो एडीआर, अगर दुनिया की बात करूं तो जीडीआर कहलाएंगी। नेक्स्ट हम आती है अपीयरेंस। तो भैया जब तुम पे कोई कोर्ट तो भैया जब तुम पे कोई कोर्ट केस फाइल होता है और तुम्हें कोर्ट को ये बताना होता है कि तुम रिप्रेजेंट करोगे खुद को in the case कि तुमने कोई लॉयर अपॉइंट कर रखा है, तुम्हारा एड्रेस क्या होगा अगर कोर्ट फर्दर कोई नोटिस भेजना चाहती है रिलेटेड टू the case, ये भी तुम्हें डिस्क्लोज करना पड़ता है। और एक बार तुम अगर ऐसे डॉक्यूमेंट पे साइन कर देते हो जिसमें तुमने लिखा है कि या तो केस को तुम रिप्रेजेंट करोगे या तुम्हारा लॉयर रिप्रेजेंट करेगा और तुम्हारा एड्रेस ऑफ कम्युनिकेशन क्या होगा, तो उस केस में ये मान लिया जाता है कि जिस जगह तुमने ये साइन करी है, जिस फॉर्म पे ये साइन करी है, जिस कोर्ट का ये फॉर्म है, वही कोर्ट में तुम्हारा केस चलेगा। यानी jurisdiction of the court will be decided on the basis of this paper. तो अपीयरेंस में तीन बातें याद रखना। पहली चीज कि कोर्ट में केस लगाया है तो रिप्रेजेंट कौन करेगा, मैं खुद रिप्रेजेंट करूंगा कि मेरा वकील रिप्रेजेंट करेगा। दूसरा, मेरा एड्रेस ऑफ कम्युनिकेशन क्या होगा। और तीसरा, अगर मैंने ये अपीयरेंस का फॉर्म साइन कर दिया ऑफ अ गिवन कोर्ट तो मुझे केस वहीं लड़ना पड़ेगा क्योंकि ज्यूरिसडिक्शन ऑफ कोर्ट वो ऑलरेडी डिसाइड हो जाएगी। नेक्स्ट आता है भाइयों आर्बिट्राज। मैं बोल रहा हूँ ये पेंसिल है, ये ये दुकान वाला एक एक दुकान है यहाँ पास में, ये दुकान है, तुमको विजुअलाइज करना पड़ेगा। और तो तुम लोग बहुत सारी चीज़ें विजुअलाइज करते हो, दुकान भी विजुअलाइज कर लो। तो यहाँ पे एक दुकान है, दुकान ए, यहाँ पे एक दुकान है, दुकान बी। दुकान ए इस पेन को बेच रही है पंद्रह रुपए में, दुकान ए इस पेन को बेच रही है पंद्रह रुपए में, और दुकान बी इस पेन को खरीदने के लिए तैयार है अठारह रुपए में।
तो तुम्हें करना क्या है, ये ए दुकान से खरीदो और बी दुकान को बेचो। कितनी बार इनफाइनाइट टाइम्स धंधा ही बना लेना है कि क्या करते हो, तुमसे पूछा गया शादी के लिए, तुमने बोला कुछ नहीं, दुकान से खरीदता हूँ और बी में बेचता हूँ, खूब पैसा ही पैसा है। क्यों? क्योंकि 15 में खरीदा, 18 में बेचा, हर एक पेंसिल पे 3 रुपए का फायदा, और तुम्हारी जेब से क्या गया? कुछ भी नहीं, घंटा कुछ नहीं जा रहा है तुम्हारी जेब से, और फायदा उल्टा अलग आ रहा है, 3 रुपए पर pencil. This is called arbitrage. तो जब कोई ऐसा शेयर होता है जिसकी मिस प्राइसिंग होती है, कई बार मिस प्राइसिंग होती है in the market, बहुत रेयर होगी लेकिन होती है। अगर कई बार मिस प्राइसिंग हो गई, एक stock market, stock market India में भी कितने, दो, बीएसई और एनएसई, बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज और नेशनल स्टॉक एक्सचेंज। तो एक शेयर का प्राइस बीएसई में कुछ और है और एनएसई में कुछ और है। तो जिस मार्केट में शेयर प्राइस कम है वहां से खरीदो, जिस मार्केट में शेयर प्राइस ज्यादा है वहां बेच दो और बीच का प्रॉफिट कमाओ। This is called arbitrage. Next आता है भाइयों आर्बिट्रेशन। आर्बिट्राज और आर्बिट्रेशन को एक मत समझना। आर्बिट्रेशन में ऐसा होता है कि जब दो लोगों के बीच में लड़ाई होती है तो वो पहले से ही डिसाइड करके रख लेते हैं कि अगर फ्यूचर में कोई भी लड़ाई हुई तो हम लोग कोर्ट नहीं जाएंगे, क्योंकि कोर्ट में बहुत टाइम वेस्ट होता है, वकील पैसे भी बहुत खाते हैं। तो पहले से ही डिसाइड कर लिया कि सुन, अगर तेरे और मेरे बीच में लड़ाई हुई तो हम लोग कोर्ट नहीं जाएंगे, शर्मा जी बहुत समझदार इंसान है, हम शर्मा जी के पास जाएंगे, शर्मा जी जो डिसीजन लेंगे वो सही होगा। तो ये आर्बिट्रेशन कहलाता है। तुम लोग याद करो कि गांव में सरपंच जो है वो आर्बिट्रेशन करते थे। क्यों? क्योंकि कोई भी कोर्ट नहीं जाता था। अगर कुछ भी होता था तो सूर्यवंशम में तुमने देखा ही अमिताभ बच्चन को ऐसे बैठे हुए, और अगर तुमने सूर्यवंशम नहीं देखी तो ये प्लेस देखना छोड़ दो, क्योंकि तुम जीवन में कुछ नहीं कर पाओगे। Sooryavansham is such an inspiring movie. उससे मैं बचपन से लेकर अभी तक, मेरे को ऐसा लग रहा है अभी बचपन में ही हूँ मैं, क्योंकि 5वीं क्लास में भी वही देखता था, अब जब मैं 23 साल का हो गया हूँ तब भी वही देखता हूँ। तो भैया अगली टर्म आती है असाइनमेंट। असाइनमेंट में हमेशा याद रखना, फायदे तो होंगे नुकसान नहीं होगा। समझो पापा का बहुत बड़ा business था, पापा नहीं रहे, अब पापा ने वो business अपने बच्चे के नाम किया। अब पापा ने सोचा कि अगर मैंने business बच्चे के नाम कर दिया और business में लायबिलिटी ज़्यादा है, एसेट कम है, तो बेचारा मेरे बच्चे को तो पैसे देने पड़ जाएंगे। इसलिए एक काम करता हूँ, business की लायबिलिटी नहीं देता बच्चे को, सिर्फ एसेट दे देता हूँ। तो भाइयों असाइनमेंट का मतलब होता है फायदे तो होंगे लेकिन नुकसान नहीं होगा। असाइनमेंट का मतलब है प्रॉपर्टी से जितने भी बेनिफिट आने वाले हैं वो सब बेनिफिट तुम्हारे हवाले, लेकिन अगर प्रॉपर्टी पे कोई केस चल रहा है, प्रॉपर्टी के कारण कोई लायबिलिटी आ रही है, तो उस केस में तुम्हारा कोई भी ऑब्लिगेशन नहीं है। यानी अगर कोई प्रॉपर्टी है और उसका तुम्हें असाइनमेंट मिला है, यानी उस प्रॉपर्टी की अच्छी चीज़ें you can take, but बुरी चीज़ों पर तुम्हारा ऑब्लिगेशन नहीं बनेगा। तो भैया इसको ऐसे समझो कि अगर कोई partnership फर्म थी और वो partnership के सारे पार्टनर्स खत्म हो गए, उनके बेटों ने वो partnership फर्म को आगे सक्सीड किया। तो जब वो सक्सेशन कर रहे हैं तो लायबिलिटी के लिए भी वही रिस्पॉन्सिबल है, partnership की जितनी एसेट्स है उनके लिए भी वही रिस्पॉन्सिबल है। लेकिन अगर असाइनमेंट हुआ तो लायबिलिटी के लिए वो रिस्पॉन्सिबल नहीं है, लेकिन अगर असाइनमेंट हुआ तो लायबिलिटी के लिए वो रिस्पॉन्सिबल नहीं है, सिर्फ और सिर्फ एसेट्स को ही वो एंजॉय करेंगे। So liability means transfer of right and not obligation. Next आता है अटैचमेंट। जब तुम लोग गवर्नमेंट को पैसे नहीं देते, टैक्सेस नहीं देते, ड्यूज नहीं देते, तो तुम्हारा घर सील करके चले जाते हैं, बोलते हैं हम इसको बेच के पैसा रिकवर कर लेंगे, इसे कहा जाता है अटैचमेंट। कई बार किसी प्रॉपर्टी पे केस चल रहा होता है तो कोर्ट बोलती है ये प्रॉपर्टी अभी कोर्ट के पास ही रहेगी, nobody will enter into the property, इसे भी कहा जाता है अटैचमेंट। नेक्स्ट है बैंक रेट। तो बैंक रेट में तुम्हें याद रखना है कि आरबीआई टाइम टाइम पर रेट नोटिफाई करता है कि इंडिया में मैक्सिमम बोरोइंग रेट और मैक्सिमम लेंडिंग रेट क्या होना चाहिए, किस रेट पर पैसा उधार मिलेगा और किस रेट पर पैसा उधार लेंगे, ये आरबीआई डिफाइन करता है in India time to time, उसे ही कहा जाता है बैंक रेट। नेक्स्ट आता है बाउंस चेक। चेक तुम सब लोगों ने देखा होगा, मैंने नाम लिखा, साइन करी, चेक दिया, सामने वाले ने लगाया, बैंक वाले ने बोला पैसे नहीं दूंगा। रिसिपिएंट ने पूछा कि क्यों, मैं तो चेक लेकर आया था, बोनाफाइड हूँ, दे दो पैसे यार। बैंक वाले ने बोला सिग्नेचर मैच नहीं कर रहे। फिर वो दूसरा चेक लेके गया, फिर बोले ये डेट में आपने कीड़े काड़ी कर दी, ये डेट में आपने क्रॉस लगा के फिर से नई डेट लिख दी, फिर पैसे नहीं दिए। तीसरे में नाम काट के फिर से नया नाम लिखा हुआ था, फिर से पैसे नहीं दिए। चौथे में, चौथे में सब कुछ सही था लेकिन चेक गीला था। पांचवें में चेक के पैसे दे दिए लेकिन चेक फर्जी निकला। पांचवें में तुमने चेक दिया, बैंक ने बोला साइन ही फर्जी है। तो ऐसे चेक के दस हजार रीजन हो सकते हैं बाउंस होने के। तो चेक बाउंस होने का मतलब क्या है कि insufficient funds in the organisation. सबसे प्रोमिनेंट रीजन यही होता है जिसमें सबसे कड़ी सजा होती है कि तुम्हारे बैंक में पैसे हैं नहीं और तुमने चेक इशू कर दिया, सामने वाले ने बोला दो लाख रुपए अभी दो, तुमने चेक दे दिया दो लाख रुपए का, तुम्हारे बैंक में बीस रुपए पड़े हैं, चेक लगाया उसने दो लाख वाला, बीस रुपए भी शर्मा गए, <laughs> बोले क्या एक्सपेक्ट कर रहे हैं हमसे ये। तो उस केस में चेक बाउंस हो जाएगा। नेक्स्ट आती भैया कॉज लिस्ट। कॉज लिस्ट ये बताएगी कि कोर्ट में कौन सा केस कहाँ चलेगा, कौन सी बेंच होगी, कोर्ट रूम कौन सा होगा। तो जैसे तुम लोग जब एग्जाम में एंटर करते हो तुम्हारे बाहर रोल नंबर का चार्ट लगा हुआ होता है, वैसे ही कॉज लिस्ट इशू की जाती है और कॉज लिस्ट में लिखा होता है कि कौन सा केस कौन सी जगह चलेगा। बस इतनी सी बात याद रखना, ये एडमिट कार्ड जैसा ही है। तो फिर एक बहुत ही फेमस डॉक्ट्राइन है caveat emptor, sales of goods act की डॉक्ट्राइन है। ये कहती है let the buyer be aware, मतलब जब बायर सेलर से कोई सामान खरीद रहे तो वो हंड्रेड परसेंट जांच पड़ताल के साथ सामान खरीद ले और ये भी चेक कर ले कि उसको सामान की जरूरत है या नहीं है। एक बार सामान खरीदने के बाद बायर वापस से सेलर के पास आके ये नहीं बोल सकता कि भैया ये सामान तो मैंने खरीदा लेकिन ये मेरे यूज में नहीं आ रहा, ये मेरे काम का सामान नहीं है। तो seller is not liable to take those goods back.
तो इसीलिए केवियट एम्प्टर एक डॉक्ट्रिन है, let the buyer be aware, buyer पूरी तरीके से संतुष्ट कर ले कि उसे इस चीज़ की ज़रूरत है या नहीं है। अगर वो ज़रूरत है और फिर लेकर जाता है और इस ग्राउंड पे वापस करता है कि ये मेरे उपयोग में नहीं आ रही, this is not useful to me, तो उस केस में गुड्स वापस नहीं लिए जाएंगे। केवियट एम्प्टर मेरे भाई। फिर आता है चेक। चेक एक नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट होता है। नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट मतलब ऐसा इंस्ट्रूमेंट जो कि फ्रीली ट्रांसफरेबल है, मैं एक आदमी से दूसरे आदमी को दे सकता हूँ। तो चेक में जब मुझे किसी को पेमेंट करना होती है तो मैं उसका नाम लिख देता हूँ, अमाउंट लिख देता हूँ और साइन कर देता हूँ, तो वो चेक से सामने वाले को पेमेंट हो जाती है। अगर मैं उस चेक पे दो क्रॉस साइन बना देता हूँ तो फिर चेक का पेमेंट सामने वाले को नहीं होता, सामने वाले के बैंक को होता है। यानी फिर पैसे सिर्फ और सिर्फ अकाउंट में जाएंगे, पैसे कैश में नहीं आएंगे। अगर चेक का एंडोर्समेंट करना है, यानी मैंने किसी के नाम पर चेक इश्यू किया पर उसको किसी और को आगे चेक फॉरवर्ड करना है, तो पीछे वो ऑर्डर में लिखेगा कि my cheque should be forwarded to this and that person, और वो भी सिग्नेचर करेगा। This is called endorsement of cheque. Simple सी बात है यार, मैंने प्रकाश को चेक दिया, अब प्रकाश को लगता है ये चेक मुझे शिवांश को देना चाहिए, तो प्रकाश अगर शिवांश को चेक देगा तो वो चेक के पीछे साइन करेगा कि I Prakash order the bank to pay it to Shivansh, और प्रकाश अपने सिग्नेचर कर देगा। तो मैंने चेक प्रकाश को दिया, प्रकाश ने और किसी को दे दिया। This is called endorsement of cheque. Blank cheque में अमाउंट नहीं भरा होता, मूवीज तुम लोग देखते ही हो बॉलीवुड, तो ब्लैंक चेक समझाने की जरूरत नहीं है। नेक्स्ट आता है भाई कोलेटरल। कोलेटरल का मतलब होता है जो मेन एसेट दे दी वो तो दे दी, मेन एसेट के साथ साथ कुछ और भी दो। अगर वो मेन एसेट से सारे पैसे रियलाइज नहीं हो पाए, सपोज मैंने तुम्हें दस करोड़ की डेट दी, तुमने अपना बंगलो गिरवी रख दिया, अब बंगलों से आठ करोड़ ही रिकवर हुए, तो फिर दो करोड़ कहाँ से आएंगे? कोलेटरल एसेट से। यानी बैंक अगर लोन देगी तो वो मेन एसेट के साथ साथ कोई और एसेट को भी लोन बनाएगी। मतलब बैंक अगर लोन देगी तो मेन एसेट के साथ साथ कोई और एसेट भी रख सकती है गिरवी। This is called collateral. Next आती है टर्म कॉमन लॉ। तो कॉमन लॉ का मतलब होता है भाइयों केस स्टडीज। केस स्टडीज मतलब अगर हाई कोर्ट का किसी केस में कोई जजमेंट आया और डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में सेम केस चल रहा है, तो डिस्ट्रिक्ट कोर्ट बोलेगा जब हाई कोर्ट वाले ने ये जजमेंट दिया है तो मैं भी हाई कोर्ट का जजमेंट फॉलो करता हूँ, तो डिस्ट्रिक्ट कोर्ट भी सिमिलर जजमेंट दे देता है। तो डिस्ट्रिक्ट कोर्ट ने यहाँ पे क्या रेफर किया? केस स्टडी रेफर किया ऑफ द हाई कोर्ट, क्योंकि सिमिलर केस था, और फिर जजमेंट दिया। तो जिसके बेसिस पे जजमेंट दिया वो कहलाएगा कॉमन लॉज। नेक्स्ट आता है कंसोर्शियम। तो देखो यार, जब बहुत बड़ा फाइनेंस करना होता है, जैसे रिलायंस ने बैंक से फाइनेंस मांगा दस हज़ार करोड़ रुपए का, एक अकेले एसबीआई की ताकत नहीं कि वो दस हज़ार करोड़ रुपए दे दे, तो एसबीआई ने बोला चलो चलो मैं लीडर बनती हूँ, चलो चलो मैं लीडर बनती हूँ, I am the lead bank, सबसे ज़्यादा फाइनेंस मैं दूंगी, पर मेरे साथ साथ और भी बैंक आ जाओ ना, अपन मिलके मिलके साथ में फाइनेंस देते हैं। तो एच डी एफ सी को भी बुला लिया, कैनेरा को भी बुला लिया, सेंट्रल बैंक को भी बुला लिया, और सब ये साथ में खड़े हो गए। एसबीआई ने बोला मैं लीड करती हूँ, चार हजार करोड़ मैं दे रही हूँ, छह हजार करोड़ तुम सिंडिकेट बैंक मिलकर दे दो। तो एक साथ एज अ ग्रुप कंसोर्शियम बनाकर हम लोग दस हजार करोड़ की फंडिंग दे देंगे। तो कंसोर्शियम का मतलब होता है जब एक बड़े फाइनेंस प्रोजेक्ट में एक से ज्यादा एंटिटी शामिल होते हैं, एक लीडर होता है और बाकी सब सिंडिकेट सपोर्टिंग होते हैं। नेक्स्ट आता है क्रेडिट नोट मेरे भाई। तो क्रेडिट नोट सप्लायर भेजता है टू द रिसीवर, याद रखना। क्रेडिट नोट कौन भेजेगा? सप्लायर भेजेगा। तो seller will send a note to the buyer, और सेलर बोलेगा बायर से कि तुम हमारी बुक्स में क्रेडिट किए जा चुके हो। क्रेडिट किए जा चुके हो मतलब सपोज मैंने एक लाख रुपए का सामान बेचा टू शर्मा जी, अब मुझे बाद में समझ में आया कि ये एक लाख रुपए का सामान ना मैंने गलती से महंगा बेच दिया है, इस पे तो एडिशनल डिस्काउंट था, शर्मा जी से अस्सी हजार ही लेने हैं, गलत बिलिंग कर दी। तो अभी मैंने एंट्री क्या मारी होगी, Sharma account debit to sales. अब मैं एंट्री रिवर्स क्या मारूंगा अगर मेरे को रेक्टिफाई करना है तो, sales debit to Sharma ji, कितने से, बीस बीस हजार से, क्योंकि पहले एक लाख से एंट्री मारी थी, तो बीस बीस हजार से मैं उल्टा कर दूंगा, तो सेल्स डेबिट बीस हजार टू शर्मा जी बीस हजार, रेक्टिफाई कर दिया। इसी एंट्री को शर्मा जी को इंटीमेट करने के लिए मैं बनाऊंगा क्रेडिट नोट और शर्मा जी को भेज दूंगा। यानी उस क्रेडिट नोट में लिखा हुआ होगा कि Sharma ji you are credited in our books of accounts, मतलब आपको पहले एक लाख रुपए देना थे तो अब आपको बीस हजार रुपए नहीं देना है, आप बीस हजार से क्रेडिट हो गए हो, यही कहलाता है क्रेडिट नोट। और अगर शर्मा जी से ज्यादा पैसे लेने होंगे, मतलब एक लाख का सामान था और अगर शर्मा जी से ज्यादा पैसे लेने होंगे, जैसे एक लाख में बेच दिया लेकिन सामान एक्चुअली था एक तीस का, तो फिर मैं शर्मा जी को और डेबिट करूंगा तीस से और सेल्स को और बढ़ा दूंगा तीस से, तो शर्मा डेबिट टू सेल्स, तो शर्मा तीस हजार से और बढ़ गया। तो अब मैं शर्मा जी को क्रेडिट नोट नहीं डेबिट नोट भेजूंगा, लिखूंगा कि शर्मा जी एक लाख तो देने ही थे, तीस हजार और देना है। This is a debit note, you are debited in our books of accounts by three thousand. तो क्रेडिट नोट डेबिट नोट समझ में आया। अगर बायर के पैसे बढ़ा दिए तो डेबिट नोट, अगर बायर के पैसे कम कर दिए तो क्रेडिट नोट। नेक्स्ट आता है भाइयों क्राइसिस। यार कई बार ऐसा होता है ना कि मार्केट अचानक से बहुत तेजी से गिरने लग जाता है, कुछ ऐसे बड़े-बड़े बायर्स होते हैं जो एक साथ अपने सारे शेयर्स बेच देते हैं खुद के फायदे के लिए, तो उस केस में मार्केट में क्राइसिस आ जाता है। मतलब जब मार्केट एक लिमिट से ज्यादा क्रैश हो जाए, बहुत बड़ा क्रैश आ जाए, जैसे रिलायंस का शेयर चल रहा था सपोज दो हज़ार, एकदम से गिर के हो गया पंद्रह सौ, तो इट्स इट्स ह्यूज फ्लक्चुएशन ना, पाँच सौ रुपये का। तो ऐसे केसेस में शेयर मार्केट को थोड़े समय के लिए हॉल्ट पे डाल दिया जाता है, बंद कर दिया जाता है, और इसी सिचुएशन को हम लोग कहते हैं क्राइसिस, या फिर कुछ लोग इसे कहते हैं सर्किट लग गया। तो क्राइसिस का मतलब होता है जब शेयर मार्केट बहुत तेजी से फ्लक्चुएट हो जाए। नेक्स्ट आता है C R यानी कैश रिजर्व रेशियो। सारी बैंक्स को एक सर्टेन परसेंटेज डिपॉजिट कराना पड़ता है with the Reserve Bank of India, उसे हम लोग कहते हैं CRR। इसीलिए ताकि बैंक की लिक्विडिटी और सॉल्वेंसी बनी रहे, यानी कि अगर बैंक ने अपने पास का पैसा गलती से खत्म भी कर दिया तो आरबीआई उस टाइम पर हेल्प कर दे बैंक की, तो आरबीआई उस टाइम पर उस रिलेवेंट बैंक की हेल्प कर दे। या तुम लोगों ने बीसी तो सुनी होगी, तुम्हारी मम्मी बीसी में जाती है तो सारी बैंक मिलकर आरबीआई के पास पैसा डिपॉजिट करती है, फिर जिस भी मेंबर को जरूरत होती है आरबीआई उसको लोन दे देता है। तो CRR cash reserve ratio ये बैंक डिपॉजिट करती है in the RBI. Debit note हम लोग डिस्कस कर चुके हैं। नेक्स्ट है डेट फाइनेंसिंग। डेट फाइनेंसिंग का तुम्हें मतलब ऑलरेडी क्लियर है कि भैया business में लोन लेना मतलब डेट फाइनेंसिंग करना, ऐसा लोन जिसपे तुम्हें इंटरेस्ट भी पे करना है और रीपेमेंट ऑफ प्रिंसिपल भी करना है, तो वो कहलाएगा डेट फाइनेंसिंग। तो भैया नेक्स्ट टाइम आती है डिपॉजिटरी। ये डिपॉजिटरी कौन होते हैं? तुम लोगों को पता है कि आजकल शेयर्स फिजिकल फॉर्म में नहीं रखे जाते, शेयर्स डीमेट यानी डीमटेरियलाइज फॉर्म में रखे जाते हैं। They are electronic now. Share certificate अब फिजिकल नहीं रहा, शेयर सर्टिफिकेट अब इलेक्ट्रॉनिक हो गए। तो इन इलेक्ट्रॉनिक सर्टिफिकेट्स को जो मेंटेन करके रखता है वो कहलाता है डिपॉजिटरी। यानी स्टॉक एक्सचेंज में तुम लगातार बाइंग एंड सेलिंग करते हो, लेकिन उस बाइंग एंड सेलिंग का जो रिकॉर्ड रखता है वो कौन रखता है? Depository. So depository is nothing, it is accountant of stock market. ऐसे याद रख लेना इस टर्म को। तो भाइयों आज इतनी ही टर्म्स देखते हैं, जब अगले वीडियो में मिलेंगे तो कुछ और टर्म्स पर डिस्कशन करेंगे। तब तक के लिए bye bye, take care and you know the rest, keep smiling.